नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel jobwithpd में। दोस्तों आज इस क्लास के माध्यम से हम चैप्टर पाँच की exercise 5.2 का क्वेश्चन नंबर तीन करेंगे। पिछले क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर दो तक कर लिया है। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो उस क्लास का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से पहले वाली क्लास जरूर देख लेना। इसके अलावा मैंने टेंथ क्लास मैथ की एक प्लेलिस्ट बना रखी है, जहां पे चैप्टर फर्स्ट से लेकर चैप्टर 5.2 के क्वेश्चन नंबर दो तक के सारे वीडियो है वो मैंने उसमें डाल रखे हैं। अगर आप कोई भी चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो आप वहाँ से प्ले लिस्ट से देख सकते हैं। प्ले लिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आए तो आपसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों यानी कि जो हमें बॉक्स दिए गए हैं इनमें हमें बताना है कि क्या आएगा। ठीक है, इन पदों को हमें निकालना है। तो सबसे पहले हमें बोला गया समांतर श्रेणी है। समांतर श्रेणी है तो यानी इनमें क्या सार्वंतर क्या होता है, बराबर होता है। ठीक है, तो इस इसका जो क्वेश्चन फर्स्ट है इसमें हमें दिया गया है दो, फिर ये दूसरा पद है ना वो नहीं दिया गया, वो निकालना है, और फिर हमें तीसरा पद दिया गया है। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो हमें पहला पद दिया गया है, दूसरा पद निकालना है और तीसरा पद दिया गया है। तो दूसरा पद हम कैसे निकालते हैं, जैसे पहला पद ए होता है, दूसरा पद ए टू, तीसरा पद ए थ्री, चौथा पद ए फोर, इस प्रकार हमारे ये पद चलते हैं। ठीक है, पहला पद हमें दिया गया है, दूसरा पद हम कैसे निकालते हैं, इस पहले पद के अंदर अगर हम सारा अंतर डी जोड़ दें तो दूसरा पद आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार अगर हमें तीसरा पद निकालना हो, जैसे इसमें हमें दूसरा और तीसरा दोनों निकालना है, पहला पद और चौथा पद हमें दिया गया है, तो तीसरा पद हम कैसे निकालते हैं, दूसरे पद के अंदर हम अगर डी जोड़ दें, दूसरा पद क्या है ए प्लस डी, और इसमें हम डी और जोड़ दें तो कितना हो जाएगा ए प्लस टू डी। ठीक है, इसी प्रकार चौथा पद निकालना होता है तो हम किस प्रकार निकालते हैं, ए प्लस तीन डी, पांचवें पद के लिए ए प्लस चार डी और छठे पद के लिए ए प्लस पाँच डी। यानी कि अगर हमें पहला पद दिया जाए, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, अगर कोई भी पद पूछा जाए तो हम निकाल सकते हैं, पर शर्त क्या है कि हमारे पास डी का मान होना चाहिए, क्योंकि ए का मान तो हमें पहले दिया गया, जैसे यहाँ पे ए का दिया गया। अगर हमें दूसरा पद निकालना है तो ए तो हमारे पास है, हमें डी का मान चाहिए। तो सबसे पहले इन क्वेश्चनों में हमें करना क्या है कि जो भी हमें दिया गया है ना उससे हमें डी का मान निकालना है, और डी का मान निकालने के बाद में इस प्रकार आपको प्रत्येक पद के अंदर लिख के आपको इसका आंसर निकालना है। तो इंपॉर्टेंट बात आपको क्या है, आपको ये ध्यान में रखनी है कि दूसरा पद निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, पहले पद में डी जोड़ते हैं यानी ए प्लस डी। तीसरा पद हम कैसे निकालते हैं, दूसरे पद में डी जोड़ते हैं यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस टू डी लिख सकते हैं। चौथा पद कैसे निकालते हैं, ए प्लस तीन डी, यानी जो पद निकालना हो ना उससे एक कम हम डी का गुणा कर देंगे। जैसे पांचवा निकालना है तो उससे एक कम कितना है, चार।
चार का गुणा डी से करके उसमें पहला पद जोड़ देंगे। इसी प्रकार हमें छठा पद निकालना है तो उससे एक कम यानी पाँच डी और इसमें ए हमें जोड़ देंगे। तो ये फॉर्मेट है वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जो भी हमें क्वेश्चन के अंदर दिया गया है ना, उनसे सबसे पहले हम डी निकालेंगे और डी के बाद में इस प्रकार से जो भी हमें पद बोले गए हैं वो हमें निकालने हैं, ठीक है। तब हम इसका क्वेश्चन नंबर एक करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक के अंदर हमें क्या दिया गया है, जो भी हमें दिया गया ना पहले वो हम लिख लेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर इसका एक करते हैं, किस प्रकार आपको एकदम सही करना है। ये हमने लिख लिया, क्वेश्चन फर्स्ट है। इसमें ए यानी हमें पहला पद दो दिया गया है, ठीक है। फिर हमें तीसरा पद यानी ए थ्री हमें दिया गया है, कितना दिया गया, छब्बीस दिया गया। ए टू हमें निकालना है, ठीक है। निकालने के लिए कैसे निकालेंगे, डी का मान तो हमें पता होगा तभी हम निकालेंगे, तो डी का मान इससे निकालेंगे। अब ए थ्री है, ए थ्री को मैंने आपको अभी बताया था, ए थ्री को आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस टू डी लिख सकते हैं। तो ए थ्री की जगह हम लिख देंगे ए प्लस टू डी बराबर ये क्या हो जाएगा छब्बीस। इसको नाम दे देंगे समीकरण एक। समीकरण एक के अंदर अगर हम यहाँ पे ए का मान रख दें, क्योंकि ए का मान अपने पास है, तो हम यहाँ से डी का मान निकाल सकते हैं। तो हम लिख देंगे समीकरण, समीकरण एक में ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर। अब ए का मान हमें कितना दिया गया है, दो दिया गया है, तो ए की जगह हम क्या रख देंगे, दो रख देंगे। दो प्लस दो डी, हमने कुछ नहीं किया, ए की जगह सिर्फ और सिर्फ दो रखा है, ठीक है। बाकी आप समीकरण एक को ऐसा का ऐसा लिख देना है। अब दो इस साइड आके माइनस का हो जाएगा, तो यानी कि दो डी बराबर छब्बीस माइनस दो, तो यानी दो डी बराबर कितना हो गया, चौबीस हो गया। ये दो यहाँ पे डी, हमें डी का मान निकालना है, दो गुणा में तो इस साइड आते क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, तो यानी डी बराबर चौबीस बटा दो, तो ये से कटेगा कितनी बार आएगा, बारह बार, तो यानी डी का मान अपने पास कितना आ गया, बारह आ गया, ठीक है। हमें दूसरा पद निकालने के लिए क्या चाहिए था, डी का मान चाहिए था, तो डी का मान तो हमने निकाल लिया, डी का मान कितना है, बारह है, तो हम यहाँ से दूसरा पद निकाल लेंगे ए टू। ए टू बराबर क्या होता है, ए प्लस डी होता है, ठीक है। ए प्लस क्या होगा आपका, डी होगा दूसरा पद निकालने के लिए। तो ए का मान अपने पास दिया गया कितना है, दो है, और डी का मान हमने अभी निकाला है कितना है, बारह है। दो और बारह को जोड़ेंगे तो ए टू का मान कितना आ गया, चौदह आ गया। यानी कि जो हमारे पास दूसरा पद आएगा वो कितना आएगा, चौदह आएगा। तो यानी कि इस बॉक्स के अंदर जो अपना पद निकालना था, दूसरा पद निकालना था, उसका मान कितना आ गया, चौदह आ गया, ठीक है। किस प्रकार करना है मैं एक बार वापस रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी दिया गया ना उसको लिख लेना है। जैसे हमें पहला पद दिया गया था तो वो लिख दिया, तीसरा पद दिया गया था वो लिख दिया। फिर जो भी हमें दिया जाता है ना उनसे हमें डी का मान निकालना है।
उनसे हम क्या निकालेंगे, डी का मान निकालेंगे। तो ये देख लीजिए, इस तीन को ए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस टू डी लिख सकते हैं। इसको हमने समीकरण एक बनाया, फिर यहाँ से हमने ए का मान रखी, डी का मान निकाल लिया, डी का मान कितना आया बारह। और डी का मान आते ही हम दूसरा पद निकाल सकते हैं, क्योंकि पहले पद के अंदर सार्वंतर जोड़ते हैं तो अपने पास क्या आता है, दूसरा पद आता है। तो ए टू का मान कितना आ गया अपने पास है, चौदह आ गया। ये अपना क्वेश्चन नंबर एक है, इसका वो कंप्लीट हो गया।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE Boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
इसी प्रकार आपको सेकंड क्वेश्चन करना है। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करते रहना, सारे क्वेश्चन एक ही टाइप के हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे क्वेश्चन आंसर करेंगे वैसे वैसे आपको और अच्छे से ये समझ में आ जाएंगे। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर देखो, आपको पहला पद ही निकालना है, यहाँ पे पहला पद नहीं दिया गया, फिर हमें दूसरा पद दिया गया है, तीसरा पद निकालना है, चौथा पद दिया गया है। तो दूसरा पद दिया गया है तो इसको हम क्या लिखते हैं, ए टू लिखते हैं। ए टू बराबर हमें क्या दिया गया है, तेरह दिया गया है। ए टू को आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस डी लिख सकते हैं, क्योंकि पहले पद के अंदर हम सारा अंतर जोड़ते हैं तभी तो अपने पास दूसरा पद आता है। तो यानी कि ए प्लस डी बराबर हमें कितना दिया गया है, तेरह दिया गया है। तो ये समीकरण एक मान लेंगे। इसी प्रकार हमें चौथा पद दिया गया यानी ए फोर बराबर हमें तीन दिया गया है। तो ए फोर को आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस तीन डी लिख सकते हैं। बराबर में दिया कितना गया, इसके बराबर में तीन दिया गया, इसको हम समीकरण दो मान लेंगे। अब आपके पास समीकरण एक है, समीकरण दो, इनसे हमें क्या करना है, मान तो हमें डी का ही निकालना है, ठीक है। मान हमें क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ डी का निकालना है। यहाँ से डी का निकालते हैं हम ए का निकाल लेंगे। फिर देखो दूसरा पद हमें दिया गया है तेरह, तो दूसरे पद को आप ए प्लस डी लिखते हैं, तो हमने ए प्लस डी बराबर तेरह लिख दिया दूसरे पद की जगह। हमें चौथा पद तीन दिया गया है, तो चौथे पद की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस तीन डी लिख सकते हैं, ठीक है। ये समीकरण एक हो गई, ये समीकरण दो हो गई। अब हम क्या कर देंगे, समीकरण एक में से दो घटा देंगे। क्यों घटाएंगे, ये ए और ये घट जाएगा, ठीक है, आपस में, ठीक है, और हमें यहाँ से डी का मान मिल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक में से, चाहे तो आप दो में से घटा दो, कौन सी समीकरण किसी में से घटा दो, समीकरण एक में से, एक में से समीकरण दो घटाने पर, समीकरण दो घटाने पर, तो समीकरण एक क्या है, ए प्लस डी बराबर तेरह है, इसमें से दो घटाने है तो समीकरण दो क्या है, ए प्लस तीन डी बराबर तीन है। जब भी समीकरण घटाते हैं, जैसे दो घटा रहे हैं हम, ठीक है, तो दो के क्या हो जाएंगे, चिन्ह चेंज हो जाएंगे। ये हमने चिन्ह चेंज कर लिए, ये ए प्लस का ये माइनस का दोनों कैंसिल आउट हो गए, ये प्लस का डी ये माइनस का तीन डी, तो यानी माइनस का दो डी बचेगा।
ये माइनस का तीन है, ये प्लस का तेरह है, तो कितना बचेगा, प्लस का दस बचेगा। यहाँ से डी का मान है तो यानी कि माइनस दो इसके नीचे ले आएंगे, तो दस माइनस दो ये कटेगा तो कितना आ जाएगा, माइनस का पाँच आ जाएगा। तो यानी कि जो डी है, इस डी का मान हमें कितना मिला, माइनस पाँच मिला। अब डी का मान पाँच माइनस पाँच आया तो इससे आप ए का मान निकाल लेंगे। ए का मान कैसे निकालेंगे, जैसे ये आपके पास समीकरण एक है, यहाँ पे हम डी का मान रख देंगे तो अपने पास ए का मान आ जाएगा, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, डी का मान, डी का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो अब अपने पास समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है ए प्लस डी बराबर तेरह है, ठीक है। ए प्लस डी बराबर तेरह ये समीकरण एक है, इसमें डी का मान रखेंगे तो यानी डी के जगह हम क्या रख देंगे, माइनस पाँच रख देंगे, क्योंकि अभी माइनस पाँच आया, डी का मान बराबर में कितना है, तेरह। ये प्लस माइनस ब्रैकेट का मीन्स गुणा, तो प्लस का गुणा माइनस होगा तो क्या आएगा, माइनस आएगा, तो यानी ए माइनस पाँच बराबर तेरह, ये माइनस पाँच इस साइड जाते है प्लस का हो जाएगा, तो यानी कि प्लस का पाँच और प्लस का तेरह मिलके कितना बना लेंगे, ए बराबर अठारह। तो यानी ए का मान है वो अपने पास कितना आ गया, अठारह आ गया। तो जो अभी आपका क्वेश्चन नंबर दो है उसमें हमें क्या करना था, एक तो हमें ए का मान निकालना था, ठीक है, तो ए का मान कितना आ गया, अठारह आ गया। दूसरा पद हमें दिया गया है और हमें क्या निकालना है, तीसरा पद निकालना है, ठीक है। तो तीसरा पद कैसे निकालते हैं, तीसरा पद यानी ए थ्री, इसके लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस टू डी, तीसरे पद के लिए ये फॉर्मूला है, तीसरा पद यानी A plus two D. A का मान अपने पास अभी कितना है, अठारह, तो हमने अठारह लिख दिया, प्लस का चिन्ह प्लस दो का दो, डी का मान कितना है, माइनस पाँच आया है तो माइनस पाँच लिख देंगे। ये प्लस का है, ये माइनस का है, ब्रैकेट का मीन्स क्या होता है, गुणा होता है, यानी कि दो का गुणा पाँच होगा तो दस आएगा और माइनस और प्लस का गुणा होगा तो माइनस आएगा, तो ये कितना हो जाएगा, अठारह माइनस दस, अठारह माइनस दस हो गया, तो यानी कि यहाँ पे ए थ्री है, इसका मान कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। ये तो हमें निकालना था, तीसरा पद निकालना था, तो ए थ्री कितना आ गया, आठ आ गया, तो हम लिख देंगे तीसरा पद ए थ्री अपने पास कितना आ गया, आठ आ गया। ये आपका क्वेश्चन नंबर इसका दो हो गया। मैं वापस रिपीट कर देता हूँ कैसे करना है आपको। देखो, हमें पहला पद और तीसरा पद निकालना था, ठीक है, और हमें दूसरा पद और चौथा पद दिया गया था, तो दूसरे पद को हम लिख सकते हैं ए प्लस डी बराबर तेरह, इसको हमने समीकरण एक मान लिया और इसको हमने समीकरण दो मान लिया। हमने ऐसा क्यों माना, क्योंकि ये मान को हम काट सकें, ए ए को काट के हम यहाँ से डी का मान निकाल लें, तो ये हमने किया, समीकरण एक में से दो को घटाया ताकि ये अपनी ए है वो यानी पहला पद है वो कैंसिल आउट हो जाए, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डी बचे, जिससे हमें डी का मान आ जाए, तो यहाँ से हमें डी का मान कितना मिल गया, माइनस पाँच मिल गया। फिर हमने क्या किया, जो डी का मान पाँच आया उसको हमने समीकरण एक में रख दिया, आप चाहे तो समीकरण दो में रख दो, मान अपने पास ए का कितना आएगा, अठारह आएगा। ये एकदम बेसिक सी बात है, डी का मान रखना है, ठीक है, फिर आपको इसको सोल्व करना है। तो ए का मान कितना आ गया, अठारह आ गया। तो एक तो हमें ए का मान निकालना था यानी पहला पद निकालना था, वो अठारह आ गया, और इसके बाद में हमें क्या करना था, तीसरा पद निकालना था। तो इस प्रकार ये हमने तीसरा पद है वो निकाल लिया, वो कितना आया है, आठ आ गया। तो ये आपका इसका क्वेश्चन सेकंड हो गया। इसी प्रकार आपको इसका क्वेश्चन नंबर तीन है वो करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन और ईजी है क्योंकि यहाँ पे हमें पहला पद दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर तीन इस प्रकार है, पहला पद हमें पाँच दिया गया है, दूसरा पद निकालना है, तीसरा पद निकालना है और हमें चौथा पद दिया गया है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो भी दिया जाए उसको लिख लो। दिया क्या गया है, पहला पद दिया गया है और हमें चौथा पद दिया गया है, कितना दिया गया, नौ से एक बटा दो। ये मिश्र भिन्न है, इसको हम सरल भिन्न में लिख लेंगे। तो नौ का गुणा दो से अठारह, अठारह में एक जोड़ेंगे उन्नीस, यानी कितना हो गया उन्नीस बटा दो। तो चौथा पद हमें कितना दिया गया, उन्नीस बटा दो दिया गया। तो ए फोर को आप क्या लिख सकते हैं, ए फोर को आप लिख सकते हैं ए प्लस तीन डी और बराबर में हमें कितना दिया है, उन्नीस बटा दो दिया गया। इसको हम समीकरण एक मान लेंगे, ठीक है, क्योंकि यहीं से तो हमें कुछ ना कुछ निकालना है, डी का मान निकालना है यहाँ से, ठीक है। तो हमने ए फोर को हम क्या लिख लेंगे, ए प्लस तीन डी लिख लेंगे। अब ए का मान अपने पास है या नहीं, ए का मान पाँच है, तो हम लिख लेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में एक का मान रखने पर, समीकरण एक में ए का, ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर, अब समीकरण एक में ए का मान रखेंगे तो ए की जगह पाँच रखेंगे तो पाँच प्लस तीन डी बराबर उन्नीस बटा दो। अब डी का मान निकालना है तो यानी पाँच इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, तो तीन डी बराबर उन्नीस बटा दो माइनस का पाँच, ठीक है। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो यहाँ पे एलसीएम कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो का भाग दो में एक बार जाएगा तो यानी एक का गुणा उन्नीस से करेंगे तो उन्नीस आ जाएगा। फिर माइनस का सिंबल माइनस लगा देंगे हम। पाँच के नीचे कुछ नहीं है तो यानी इसके नीचे हम एक मान सकते हैं। एक का भाग सबसे पहले आपको दो में देना तो कितने बार जाएगा, दो बार जाएगा, तो दो आया तो दो का गुणा पाँच से करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। तो तीन डी बराबर कितना बचेगा, तीन डी यानी कि दस उन्नीस में से दस घटाएंगे तो नौ बचेगा, नौ के अपॉन में कितने हैं, दो। हमें सिर्फ और सिर्फ डी का मान निकालना है तो यानी डी के गुणा में यहाँ पे भाग में आ जाएगा, तो डी बराबर नौ, दो और यहाँ पे गुणा में कितना है ये, ठीक है, ये यहाँ पे तीन है गुणा में तो इस साइड आके तीन भाग में आ जाएगा और तीन से तीन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो डी का मान कितना बचेगा, तीन बटा दो बचेगा। ये अपने पास क्या आ गया, डी का मान आया। कैसे आया है, यहाँ पे कितना बचा, उन्नीस में से दस घटाना तो यानी नौ बचेगा, ठीक है, तो यानी नौ बटा दो था, ये तीन इस साइड भाग में आ जाएगा, ठीक है, और तीन इस नौ को तीन बार डिवाइड कर देगा तो डी का मान कितना बचेगा, तीन बटा दो बचेगा। अब देखो आपके पास ए है, पहला पद है, ठीक है, डी आ गया, और अब हमें क्या निकालना है क्वेश्चन के अंदर, तीसरा और हमें चौथा पद निकालना था, ठीक है। आप ये देख लीजिए दूसरा और तीसरा पद निकालना है हमें यहाँ पे। तो दूसरा पद हम कैसे निकालते हैं, एकदम सिंपल है। दूसरे पद के लिए आप क्या करते हो, ए टू बराबर ए प्लस डी, अब ए का मान हमें पाँच दिया गया है और डी का मान हमें कितना दिया गया है, तीन बट्टा दो दिया गया है। इसको आप सोल्व करेंगे तो पाँच के नीचे तो हम एक मान सकते हैं ना, तो पाँच के नीचे एक मान लिया तो एलसीएम कितना आ गया, यहाँ से दो आ गया। एक में एक का भाग दो में दो बार जाएगा और दो का गुणा हम पाँच से करेंगे कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। और दो का भाग दो में कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, और एक का गुणा तीन से करेंगे तो तीन आ जाएगा। बीच में प्लस का चिन्ह हमने प्लस लिख दिया, तो दस प्लस तीन कितना हो गया, तेरह, और भाग किसका दे रहे हैं, दो का, यानी तेरह बट्टा दो। ए टू कितना आ गया, तेरह बट्टा दो आ गया। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, ए थ्री निकाल लेंगे। ए थ्री, ए थ्री के लिए हम क्या करते हैं, ए और इसमें टू डी जोड़ देते हैं, यानी कि ए थ्री तीसरा पद निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस टू डी होता है। ए का मान हमें पता है पाँच है, प्लस का चिन्ह हमने प्लस लगा दिया, दो, और गुणा किससे करना है, हमें डी से करना है, ठीक है। तो डी का मान कितना है ये देख लीजिए, यहाँ पे तीन बटा दो है, तो गुणा करेंगे तीन बटा दो से, दो से दो कैंसिल आउट हो जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच प्लस तीन यानी आठ, यानी ए थ्री है इसका मान कितना आ गया अपने पास, आठ आ गया। यही तो हमें निकालना था, हमें दूसरा पद निकालना था और हमें तीसरा पद निकालना था। तो तीसरा और दूसरा पद अपने पास कितना आ गया, दूसरा पद तो हमें मिला था यहाँ पे तेरह बट्टा दो और तीसरा पद हमें कितना मिला था, आठ मिला था। यह आपका क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। मैं एक बार आपको जल्दी से बता दूं किस प्रकार करना है, एकदम आसान है। हमें पहला पद दिया गया था और हमें चौथा पद दिया गया था। चौथा पद ये मिश्र भिन्न है, इसको हमने सरल भिन्न में बदल लिया, ठीक है। चौथा पद निकालना होता है तो उसके लिए सूत्र क्या होता है, ए प्लस तीन डी होता है, तो ये हमने लिख दिया क्योंकि हम यहाँ से डी का मान निकाल लें। ए का मान हमें पता है तो इसलिए हमने समीकरण एक में एक का मान रखे, यहाँ से डी का मान निकाल लिया जो कि कितना आया, तीन बट्टा दो आया। फिर हमें दूसरा पद निकालना था तो दूसरे पद के लिए फॉर्मूला क्या होता है, पहले पद में सार्वंतर यानी डी जोड़ना होता है। पहला पद हमें दिया गया है, डी हमने यहाँ से निकाल लिया, तो इसी प्रकार हमने दूसरा पद निकाल लिया, कितना आया, तेरह बटा दो आया। फिर हमें तीसरा पद निकालना था तो तीसरे पद के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस टू डी होता है। ए का मान हमें पता है, डी का मान हमने निकाल लिया, तो मान रखें हमने तीसरे पद का भी मान यहाँ से निकाल लिया। तो ये आपका इसका क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। इसी प्रकार हम इसका क्वेश्चन नंबर चार है वो कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार के अंदर आपको क्या क्या दिया गया है, पहला पद दिया गया है, ठीक है, फिर दूसरा पद निकालना, तीसरा पद निकालना है, चौथा पद निकालना, पांचवा पद निकालना और छठा पद निकालना है। तो सबसे पहले आपको जो भी दिया जाए ना वो लिख लेना है। तो हमें पहला पद यानी ए दिया गया है माइनस का चार, फिर हमें यहाँ पे ये दूसरा पद है, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, छठा, यानी ए सिक्स छठा पद हमें दिया गया है, छह दिया गया है, ये हमें दिया गया है। बाकी हमें निकालना क्या है वो एक बार मैं साइड में लिख लेता हूँ। हमें दूसरा पद निकालना है, तीसरा निकालना है, चौथा निकालना है और पांचवा पद निकालना है। आप आसानी से निकाल सकते हैं। सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, डी का मान पता होना चाहिए। अगर डी का मान अपने पास है तो हम आराम से निकाल लेंगे। तो ए सिक्स है, ए सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, छठे पद निकालने के लिए हम क्या लिख सकते हैं, इसको ए प्लस पाँच डी लिख सकते हैं और बराबर में हमें छः दिया गया, छः लिख दिया, इसको हम समीकरण एक मान लेंगे। अब ए का मान अपने पास है तो समीकरण एक में एक का मान रख लेंगे, तो समीकरण एक में ए का एक का मान रखने पर, अब ए का मान कितना है, माइनस चार है, तो ए की जगह माइनस चार लिख दिया, फिर प्लस, फिर पाँच डी बराबर में कितना है, छः। ये माइनस चार इस साइड आके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो यानी पाँच डी छः प्लस चार, तो पाँच डी बराबर कितना है, दस। हमें सिर्फ और सिर्फ डी का मान निकालना है, तो यानी पाँच इसके भाग में आ जाएगा, तो डी बराबर दस बट्टा पाँच, तो कितना आ गया, दो आ जाएगा। तो डी बराबर कितना मिला हमें, दो मिला। ठीक है, तो डी का मान आ गया, तो अब आसानी से हम ए टू भी निकाल सकते हैं, ए थ्री भी निकाल सकते हैं, ए फोर और ए फाइव भी निकाल सकते हैं। कैसे, जैसे हमें ए टू निकालना है तो ए टू का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस डी होता है। ए का मान हमें पहले ही दिया गया था माइनस चार है और डी का मान कितना है, दो है, तो यानी ए टू का मान कितना आ गया, माइनस दो आ गया। इसी प्रकार ए थ्री निकाल लेंगे, ए थ्री का फॉर्मूला होता है ए प्लस टू डी। ठीक है, ए का मान हमें माइनस चार दिया गया था और डी का मान हमने निकाल दिया, दो गुणा डी कितना है, दो ही है, दो का गुणा दो से होगा चार आ जाएगा, ये माइनस का चार ये प्लस का चार क्या बना लेंगे, जीरो, तो माइनस चार प्लस चार बराबर कितना आ गया, जीरो, तो यानी कि ए थ्री का मान कितना आ गया अपने पास, जीरो आ गया। इसी प्रकार हमें ए फोर निकालना है, तो ए फोर के लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस तीन डी, ए का मान माइनस चार है और डी की जगह हमें कितना लिखना है, दो लिखना है, तो यानी तीन गुणा दो, तो ये माइनस चार है, ये प्लस का छः है, तो कितना बचेगा, प्लस का दो बचेगा, तो यानी चौथे पद का मान कितना आ गया, दो आ गया। इसी प्रकार हमें पांचवा पद निकालना है, तो पांचवें पद के लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस चार डी इसका फॉर्मूला है, ए का मान कितना है, माइनस चार है, ठीक है, और चार गुना डी का मान कितना है, दो है, चार का गुणा दो से करेंगे तो कितना आएगा, आठ है, ठीक है, और ये माइनस का चार है तो कितना बचेगा, प्लस का चार बचेगा, तो यानी ए पाँच यानी पांचवा पद कितना आ गया, प्लस का चार आ गया। ये आपका क्वेश्चन नंबर है, इसका चार है वो कंप्लीट हो गया। किस प्रकार हो मैं एक बार मान लिख के आपको जल्दी से वापस बता देता हूँ। ठीक है, ए टू यानी दूसरा पद अपने पास कितना है, माइनस दो है, तो हमने माइनस दो रख लिया। तीसरा पद अपने पास जीरो मिला, हमने जीरो लिख दिया। ठीक है, फिर चौथा पद अपने पास दो आया है और पांचवा पद चार आया, छठा पद दिया गया, पहला पद हमें दिया गया। तो क्वेश्चन नंबर चार के अंदर पहला पद हमें माइनस चार दिया गया है और छठा पद हमें दिया गया था। तो छठे को हम क्या लिख सकते हैं, छठे पद के लिए सूत्र क्या होता है, ए प्लस पाँच डी होता है, इसके बराबर में हमें छः दिया गया था। ठीक है, इसको हमने समीकरण एक मान लिया। समीकरण एक में हमने ए का मान रख दिया क्योंकि ए का मान अपने पास है, तो ए का मान रख दिया अपने पास, डी का मान कितना आ गया, दो आ गया। जैसे डी का मान दो आया तो हमने ए टू निकाल लिया। ए टू क्या होता है, ए में हम डी जोड़ते हैं, ठीक है, तो ए था माइनस चार, डी हमने दो जोड़ा तो ए टू कितना बच गया, माइनस दो बच गया। ठीक है, इसी प्रकार अपने पास ए थ्री कितना आ गया, जीरो आ गया, और ए फोर है वो कितना आ गया, दो आ गया, और ए फाइव है वो अपने पास कितना आया, चार आया। इस प्रकार ये अपना क्वेश्चन नंबर चार है वो भी कंप्लीट हो गया। होपफुली दोस्तों ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट है वो जरूर कर देना, मैं आपको जल्द से जल्द इसका रिप्लाई करूंगा। ठीक है, अब हम इसका क्वेश्चन नंबर पाँच है वो कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच के अंदर है हमें सबसे पहले पहला पद निकालना है। पहले पद के लिए तो हमें दो समीकरण बनानी होगी, जिस प्रकार हमने सेकंड इक्वेशन में किया था, ठीक है। फिर ये तीसरा पद निकालना है, चौथा पद निकालना है, पांचवा पद निकालना है, फिर छठा दिया गया जो भी हमें दिया गया उसको लिख लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर पाँच करें तो हमें दूसरा पद दिया गया, यानी ए टू बराबर हमें अड़तीस दिया गया। तो ए टू को आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस डी लिख सकते हैं। इसके बराबर में हमें अड़तीस दिया गया तो इसको हम समीकरण एक मान लेंगे, ठीक है। इसी प्रकार हमें क्या दिया गया, ए सिक्स दिया गया है। ए सिक्स हमें कितना दिया गया, माइनस का बाईस दिया गया है। तो ये पहला पद, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये छठा पद है, ठीक है। तो ए सिक्स बराबर हमें क्या दिया गया, माइनस बाईस दिया गया है। तो ए सिक्स को आप क्या लिख सकते हैं, ए सिक्स को आप लिख सकते हैं ए प्लस पाँच डी और बराबर में कितना है, माइनस का बाईस। ये अपनी समीकरण दो हो गई। हमें तो डी का मान चाहिए, तो ए को हम कैंसिल आउट कर देंगे। कैंसिल आउट कैसे करेंगे, एक समीकरण में से दूसरे को घटा देंगे। चाहे तो आप इस समीकरण में से ये घटा दो या फिर आप समीकरण एक में से दो घटा दो, आपकी इच्छा। तो हम क्या करें, समीकरण एक में से दो घटा रहे हैं, तो समीकरण एक में से, समीकरण एक में से दो को घटाने पर, दो को घटाने पर, तो समीकरण एक क्या है आपके समीकरण है ए प्लस डी बराबर अड़तीस है, ठीक है। दूसरी क्या है, ए प्लस पाँच डी है और माइनस का बाईस है। अब हमें समीकरण कौन सी घटानी है, दूसरी घटानी है। तो जो भी समीकरण घटानी होती है ना उसके चिन्ह चेंज हो जाते हैं, जिसके चिन्ह है वो चेंज हो जाएंगे। ये प्लस है तो माइनस, ये प्लस माइनस, और ये माइनस वाला किस में हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। ये प्लस माइनस तो दोनों कैंसिल आउट हो गए। ये प्लस का डी है, ये माइनस का पाँच डी है, तो कितना बचेगा, माइनस का चार डी बचेगा। ये प्लस का अड़तीस है और ये बाईस किसका है, प्लस का है, ठीक है। तो ये दोनों ऐड होके कितना बना लेंगे, दस का जीरो, एक कैरी हुआ तो यानी साठ, माइनस का चार डी बराबर कितना आ गया, साठ आ गया। हमें तो डी का मान निकालना था, यानी माइनस चार इसके अपॉन में आ जाएगा, तो डी बराबर कितना हो जाएगा, साठ माइनस चार, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो डी बराबर कितना बचेगा, माइनस का पंद्रह। तो ये अपने पास क्या आ गया, डी का मान आ गया। अब डी का मान आने के बाद में आपको क्या क्या निकालना था, हमें दूसरा पद दिया हुआ था, पहला पद निकालना है। तो पहले पद के लिए हम क्या करेंगे, डी का मान है ना, इसको चाहे समीकरण एक में रख दो चाहे समीकरण दो में रख दो, आपके पास डी का मान आ जाएगा। तो हम डी का मान समीकरण एक में रख लेंगे, तो डी का मान, डी का मान समीकरण एक में रखने पर, डी का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या है, समीकरण एक आपकी ए प्लस डी बराबर अड़तीस है, ठीक है। इसमें हम डी का मान रखेंगे, यहाँ पे हमें डी का मान रखना है, डी का मान कितना है, माइनस का पंद्रह है, बराबर में कितना आपका अड़तीस है। ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो यानी ए माइनस पंद्रह बराबर डी, तो ए बराबर कितना हो जाएगा अड़तीस, और ये प्लस का पंद्रह है तो कितना हो जाएगा, ए बराबर आपका आ जाएगा यहाँ पे तिरपन। यानी जो पहले पद यानी ए का मान आ जाएगा वो कितना आएगा, तिरपन आ जाएगा। इसी प्रकार फिर हमें दूसरा पद तो देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है, ठीक है।
पहले पद का मान हमने यहाँ पे कितना निकाल लिया, तिरपन निकाल लिया। दूसरा पद हमें दिया गया है, अब हमें तीसरा, चौथा, पांचवा यानी तीन पद और निकालने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे तीसरा पद निकालेंगे। तो किस प्रकार निकालना है, तीसरा पद का फॉर्मूला आपको आता है ए थ्री बराबर क्या होता है, ए थ्री बराबर होता है A plus two D. A कितना है, तिरपन है, प्लस दो गुणा डी का मान कितना है, माइनस का पंद्रह है। तो तिरपन और ये माइनस से और प्लस तो मिलके माइनस हो जाएंगे, दो का गुणा पंद्रह से होगा तो यानी कितना आ गया, तीस आ जाएगा। तो इसमें से ये घटेगा तो मान कितना बचेगा, तेईस बचेगा। तो यानी तीसरा पद है वो कितना आ गया अपने पास, तेईस आ गया। इसी प्रकार आपको चौथा पद निकालना है, यानी ए फोर निकाल लेना है। ए फोर के लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस तीन डी इसका फॉर्मूला है, ए का मान तिरपन है वो रख दिया, प्लस का चिन्ह प्लस तीन, और डी यानी डी का मान रख देंगे वो कितना है, माइनस का पंद्रह है। तो ये तिरपन का तो हम तिरपन लिख देंगे, और ये दोनों गुणा होकर तीन का गुणा पंद्रह से होगा तो पैंतालीस बना लेंगे, और ये माइनस और ये प्लस कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यानी कितना हो गया, माइनस का पैंतालीस हो गया। तो इस दोनों को सोल्व करेंगे तो मान कितना बचेगा, ए फोर का मान कितना आ गया, आठ आ गया। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, ए फाइव यानी पांचवा पद निकाल लेंगे। ए फाइव पांचवा पद यानी इसके लिए हम क्या करते हैं, ए प्लस चार डी है इसका सूत्र, ए का मान तिरपन है वो हमने लिख दिया, डी यानी चार गुणा माइनस का पंद्रह। अब तिरपन में से ये कितना है, माइनस का कितना है, साठ है, तो इसका मान कितना आएगा, माइनस का सात आ जाएगा। तो यानी जो पांचवा पद होगा उसका मान कितना है अपने पास, माइनस का सात है। अब जो भी अपने पास मान आए उनको क्या कर देंगे, लिख लेंगे। पहला पद अपने पास तिरपन था, दूसरा अपने पास कितना आ गया है, अड़तीस आ गया। तीसरा पद हमने कितना निकाला है, तेईस निकाला है, तो हम तेईस लिख देंगे यहाँ पे। चौथा पद हमने कितना निकाला है, आठ, और पांचवा पद कितना निकाला है हमने, माइनस का सात निकाला है। यह आपका क्वेश्चन नंबर पाँच हो गया। किस प्रकार किया मैं एक बार और आपको जल्दी से रिवाइज करवा दूं। ए का मान, ए टू का मान हमें दिया गया यानी दूसरा पद दिया गया तो हमने लिख लिया। ए टू को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस डी लिख सकते हैं, बराबर कितना हो गया, अड़तीस, समीकरण एक है। फिर अपने पास ए सिक्स यानी माइनस का बाईस है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस पाँच डी बराबर माइनस लिख सकते हैं। ये अपनी समीकरण दो होगी। अब हमें क्या करना है, डी का मान निकालना है, तो यानी इनमें से एक को कैंसिल आउट कर देंगे यानी घटा देंगे एक दूसरे को। तो हमने क्या किया, समीकरण एक में से दो को घटाया, तो दो को घटाते अपने पास डी का मान कितना आ गया, माइनस का पंद्रह आ गया। अब जो भी डी का मान है ना उसको चाहे आप समीकरण एक में रख दो चाहे समीकरण दो में रख दो, डी का मान रखने पर अपने पास ए का मान आ जाएगा। तो हमने समीकरण एक में डी का मान रखा तो अपने पास ए का मान कितना आ गया, तिरपन आ गया। ए का मान भी आ गया। अब आपके पास डी का भी मान आ गया, तो आप तीसरा और चौथा और आपको पांचवा पद निकालना था, तो तीसरा पद आया अड़तीस, चौथा पद आया आठ और पांचवा पद कितना आया माइनस का सात। ये आपका इस प्रकार क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर पाँच इसका कंप्लीट हो गया। इसी के साथ दोस्तों आपका exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर तीन है वो भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी Doubt हो तो आप कमेंट है वो ज़रूर कर देना। मुझे उम्मीद है कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्लास आपके लिए हेल्पफुल रहेगी तो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना jobwithpd। जय हिंद, जय भारत।